कि कक्सा साथ के प्यारे विद्यारतियों नमस्कार सुपरबात से दाब अच्छे होंगी देखिए अपना जो पाड़ चल रहा था उस पाड़ के अंदर हम बात कर रहे थे निमंद लेखन की तो निमंद लेखन के अंदर आज हम एक उधारन ले रहे हैं निमंद का उधारन है विज्यान वर्दान या अविशाव आपकी बुक के अंदर देखे पेज नमर 50 के उपर विज्यान वर्दान या अविशाव तो इसके अंदर आप ये निमंदर अपनी नोटबुक में आप लिखेंगे के पेज नमर पचानस से लिखावा है वरत्मान युग विज्यान का युग है आज विज्यान बहुतीं तरकी कर चुका है आज जीवन का कोई भी खेत्र से अचुता नहीं है कि विज्यानarin के विजिवन अविसकारूने माणौ जीवन को अतियंत सरल बना दिया है आज विज्ञान के विभिन चमतकारूं के कारण ही मनुष्य ने प्रकरति को भी अपनी दासे बना लिया है इस परकार विज्ञान के वर्दान ऐसे मेत है इसको आप लिखोगे भूमिका में या परस्तावना में फिर लखेंगे आप विस्तार से तो उधारण उसमें विज्ञान के कहा कहा किस किस में क्या क्या आविस्कार है देखें विज्ञाने वायुयान जलियान मेट्रो ट्रेन बस कार रेल गाड़ी आदि का आविस्कार करके मिलू की यात्रा को कुछ मिंटों में बदल दिया गंटों में बदल दिया ता टेलेप पॉन इमेल मोबाइल पॉन आदी के द्वारा हम अपने संदेशों को सीकरता से बहे सकते हैं और पा सकते हैं विगयान के समतकार के कारणी हम ना क्यों चंदर्मा पर पहुंचें अपीतु हमें मंगलयान की याध्राद भी काम्याभी मिली है हम आस्मान में बहुत दूर अंत् सलता के साथ अंत्रिक्स के अलग-अलग गरूँ पर जा रहे हैं चिकित्सा के क्सेत्र में अगला पॉंट बनाओंगे चिकित्सा के क्सेत्र में आप लिखोगे नहीं नहीं ओस्तियों की खोज होने और नहीं नहीं मशिनों के आविश्कार के कारण ही चेचा तले कुष्ट हेजा जैसी संक्रमक बिमारी पर काबू पाया गया है और आज ऐसा दे रोगों का भी उपचार संबोग हो सका है विज्ञान के कारण ही आज विश्वे में जो महामारी है कोविड-19 यानि कोरोना महामारी की जो एक सही और सटिक ओस्ति का जो वेक्षिन है वो विज्ञानी की देन है इसके साथ साथ आज उसके उपर हम जो काबू पार रखे हैं यानि बहुत बड़ी तरास्ति को हम रोक रखे हैं यह सब विज्ञान के कारण हुआ है क्यों आज हम तुरंत प्रभाव से उसकी जांच करके और उसको अपन मेडिशन दे सकते हैं दवाई दे सकते हैं तो यह सब विज्ञानी का प्रवाव है अगला पॉइंट बनाओ गया मनोरेंजन के किसेतर में मनोरेंजन के किसेतर में भी विज्ञान का समतकार है कि हम घर बेटे ही दूर-दूर की गटनाओं को टेलिफिजन मोबाइल फॉन आदी उपकुरून से देख और सुन सकते हैं समाचार पर सकते हैं यह विज्ञानी की देन है कि कर्शी के किसेतर में भी हम नएने रसाइने कोई खोज में फसलों के पैदावार बढ़ा रहे हैं इसके लाए विज्ञान की सबसे बड़ी देन है कंप्यूटर जिसने सारे कामों को अतियनती सरल और सुगम बना दिया है स साथ ही कंप्यूटराइज रोबोट ने तो मानव के अनेक एसंबव कारियों को संबव कर दिया है अगला पॉइंट बनाओगे आधनी की विज्ञान का सबसे बड़ा आविश्कार विद्यूत यह विज्ञी विज्ञी का उत्वान में माना जाता है जिसके प्रकास देने क साथ साथ कृत्रिम अगनी वायू जल सभी को उत्वन करने में अद्वुद योगदान है अगला पॉइंट आप बनाओगे एक और विज्ञान मानों को अनेक वरदान दिये है इसके अंदर आप इस पॉइंट में आप लिखोगे विज्ञान के हानिया या अभिसाफ विज और विज्ञान ने मानों को अनेक वरदान दिये हैं वहीं दूसरी और फाइटर विमान अनुबं जैसे आविसकारों से संपुन मानों जाते का जिवन संकट में अतन इसकास यह है कि यह दि विज्ञान के आविसकारों का परियोग मानों हित में हो तो वह वरदान है और यह इसका दुरुपईों किया जाए तो यह अभी साफ है, इस परकार सतुफियों और दुरुपियों का समन्द विज्ञान पर नहीं, बल कि उसके उपियों करता यानि मानव पर निरवर है, इसलिए मानव को सोल समझ करके विज्यान को वरदान के रूप में लेना है नहीं कि अभिशाप के रूप में तो यह तो था आपका निमंद, विज्ञान, वरदान या अभिशाप उसके साथ आपकी जो अक्सेस हैज के लिए पेज नमर एकाउन फर है आओ करें इसके अंदर एक आपको श्रम एक निमंद बना के लिखना है परदूसन पर देखिए इसमें कुछ आपके सहर में दिन परती दिन परदूसन का कैर बढ़ता जा रहा है बढ़ते परदूसन के समझे आप एक निमंद लिखे आप इसके निचे दिये प्रारूप के अधार पर आपको निमंद लिखना है भुमिका में किस जसी शुक्ति के साथ आप इसका प्रेयोग करेंगे कि जिस तरह से साफ्ट सवच्स प्रयावरन मानव का जेवन तंदुष्त विश्य का फिर विश्तार पॉयंट बनाके करेंगे और उफसार या अंत में विश्चे का अंत दॉच्च के साथ एक जोगन के साथ करेंगे आज का आपका यह उम्रक होगा आओ करें 11 प्रयावन पर्दूशन पर निमंद पर दूशन की समस्या के बारे में आपको निमंद लिखना है और यह जो विज्ञान वर्दान या अभी साफ वाला है यह अपने बुक में से आपको पेज निमर 50 से इसको कोफी राइट करना है यह वैसे कवे से उतारना है आज कहा इतना ही अगले वीडियो में हम नया पार्ट लेंगे पार्ट चार कवीता जो अगला वीडियो आपका होगा सुरज का अफरन है पार्ट चार